36 गड़ के कांकेर जिले में नक्सलीनों द्वारा लगाए गाए प्रेशर इंप्रोवाईज एक्स्प्लोसिफ डिवाईस के विस्वोट होने से बीसफ के दो जवान घायल हो गए दोनों घायल जवानों को प्रात्मिक उप्चार के बाद रैपूर रेफर कर दिया गया अधिकारी ने बताया कि घटना कोईली बेरा पुलिस थाना शीतर के 120 किलोमीटर दूर चिलपरस में बीसफ कैम्प के पास की है जब घटना हुई उस समय बीसफ की एक टीम सड़क सुरक्षा अभियान पर निकली थी विकास के लिए सड़कों की हुच जादा जरूरत होती है चेतर में नकसली बहुल एरिया चेतर को माना जाता है और नकसली बहुल होने की वज़ए से सासंद चाहती है कि गाउं गाउं तक सड़क के जाल बिछाए जाएं किन्तु नक्सलियों को लगता है कि सड़कों के जाल बिछने के बाद से उनका जो सेफ जोन है जंगली छेतर है वो उनको सिकुड़तो जाएगा और रो कहीं न कहीं खत्रे में आ सकते हैं यही वाज़ा है आज नक्सलियों ने आई-ई-ड ब्लास्ट करके दो जवानों को घैल एक पानीडोबी एलोएस है और कम्पनी है सुबे आट बज़े आट बज़े आज हमारी पार्टी एडीप एरोस आडेसो के लिए निकली हुई थी तो उसी में रामिनों के वेश में क्योंकि महुआ बिनने के लिए कापी लोग उस समय उपस्तित है तो पोस्ट अन्दा जवानाग है उसे निजड हुए है उनको सुरक्षी तरूप से हम लोग एयर लिपकर के रायपूर शिप्ट हो गया है जान को खत्रा नहीं है क्योंकि अभी पिछले तीन महीने के अंदर ही हम लोगोंने केम खोला उसे एरिया में दो पुलिया बना बना दिया एक पुलिया मतलब कंप्लीट होने वाला एक हो चुका है और फड़क काम भी बहुत तेजी फे चल रहा है तो उस छेत्र में क्योंकि उनका एक्छतर राज रहा है उस छेत्र में काफी अच्छा उनका होल्ट रहा है अब वो खत्म होने वाला है इसी की बॉकलाहत कह सकते है कुल मिलाग क